हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं बना रही हूँ पपीते का जूस, जो कि मेरे पास एक्स्ट्रा में आधा पपीता रखा था। मैंने सोचा इसका मैं जूस ही बना लेती हूँ, इसलिए मैंने इस पपीता को काट लिया है। ऊपर का भाग मैं अलग कर दिया है और नीचे का छिलका भी हटा दूँगी। और अब मैंने इस पपी छिलका इस तरह से हटा के और पपीते के क्यूब्स पीसेस में कट कर लूँगी। मैंने सारे पपीता को कट कर लिया है यहाँ पे। और अब मैं यहाँ पे मिक्सी के जार में पपीते का जूस बनाऊँगी। इसमें मैंने पपीता को डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल दूँगी चीनी, जो कि मैंने तीन चम्मच चीनी डाली है। और इसमें बना था पाँच गिलास जूस, जिसमें मैंने डाला था एक गिलास दूध डाला था, जो कि भैंस का था, फुल फैट दूध था, अच्छा वाला दूध था। ये जूस भी पीने में बहुत टेस्टी था और बिल्कुल नेचुरल जूस है। इसमें मैंने कोई भी इंग्रेडिएंट्स अलग से ऐड नहीं किए हैं, सिर्फ और सिर्फ जो घर की चीज़ें हैं उसी से मैंने जूस बनाया है, जो कि मेरे पास एक्स्ट्रा पपीता रखा था, बच्चे नहीं खा रहे थे तो मुझे लगा चलो मैं जूस ही बना देती हूँ। थोड़ा सा गाढ़ा था, इसीलिए मैंने इसमें दो गिलास दूध पानी और डाल दिया है, क्योंकि गाढ़ा जूस बच्चे पीते नहीं हैं, इसलिए थोड़ा लिक्विड बनाने के लिए मैंने दो गिलास पानी डाल दिया है। और इसको फिर से मैंने मिक्सी में घुमा दिया है। <clears throat> मटकी का पानी डाला है, कोई मैंने आइस वगैरह फ्रिज का पानी कुछ नहीं डाला है इसमें, बच्चों के हिसाब से बनाया है। और अब मैं एक गिलास आपको डाल के बताती हूँ। ये देखो जूस बहुत ही अच्छा बना था, पीने में भी टेस्टी था और दिखने में भी अच्छा था। और मैंने इसमें डाले हैं थोड़े से मखाने से गार्निश किया है, बिल्कुल नेचुरल जूस है। मखाने डालने के बाद भी अच्छा लगता है।